हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप अच्छे होंगे। हेलो एल्केन और Haloarenes के लेक्चर थ्री में आपका स्वागत है और अब तक हमने लेक्चर वन और लेक्चर टू कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर जा कर के देखिए, तभी आगे के लेक्चर्स का आनंद उठा पाएंगे। लेक्चर की शुरुआत करें उससे पहले मैं आपसे कुछ बातें करना चाहता हूं कि देखो भैया, हमने जो रिवोल्यूशन स्टार्ट किया है उसको हमें लोगों तक पहुंचाना है, हर स्टूडेंट तक पहुंचाना है, हर उस शख्स तक पहुंचाना है इंडिया के जिसको इसकी ज़रूरत है। तो यहाँ पर आपका दायित्व तो थोड़ा बढ़ जाता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है कि आप इस प्रीमियम कंटेंट को, इस क्वालिटी कंटेंट को हर शख्स तक पहुंचाने में हमारी हेल्प करें और वीडियोस को अपने दोस्तों में, अपने आसपास शेयर करते रहें। तो चलिए अब शुरू करते हैं अपने chapter को और इस chapter के अंदर हम isomerism पढ़ने वाले हैं। isomerism के अंदर मैं डेफिनेशन के चक्कर में आपको नहीं फंसाऊंगा, आपको सिंपली समझाने की कोशिश की जाएगी। आप सिर्फ सुनते रहेंगे, आपको चीज़ें अपने आप याद हो जाएंगी जब तक आपका ये लेक्चर ख़त्म हो रहा होगा। isomerism को समझने के लिए हमें आइसोमर समझना पड़ेगा। आइसोमर को हम दो पार्ट में तोड़ देते हैं, पहला बन जाएगा आइसो और दूसरा बन जाएगा मर। मर शब्द का जो मतलब है वो मैंने आपको पॉलीमर और मोनोमर जैसे शब्द पढ़ाते वक्त पढ़ाया था। यहाँ पर आइसो का मतलब होता है सेम और मर का मतलब होता है यूनिट। तो आइसोमर का मतलब बन जाएगा सेम यूनिट। सेम यूनिट कहने का क्या मतलब है, अगर किसी भी दो मॉलिक्यूल के मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम हैं तो हम बोलेंगे कि वो सेम यूनिट में हैं। तो ये कहा जाएगा कि अगर दो कंपाउंड या दो मॉलिक्यूल जिनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम हैं उसको हम आइसोमर बोलेंगे। आइसोमर होने के लिए दो कंडीशन होती है, एक तो सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होना चाहिए, दूसरा ये कि उसका डिफरेंट फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज होनी चाहिए। यहाँ पर फिजिकल प्रॉपर्टीज कहने का मतलब है कि उन दो मॉलिक्यूल्स के बॉइलिंग पॉइंट अलग होने चाहिए, उनके मेल्टिंग पॉइंट अलग होने चाहिए, और केमिकल प्रॉपर्टीज कहने का ये मतलब है कि उनके रिएक्शन करने का तरीका अलग होना चाहिए, लेकिन उनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम होने चाहिए, तब उन दोनों मॉलिक्यूल्स को हम आइसोमर बोलेंगे। आइसोमर जो होता है वो दो लोगों के बीच के रिश्ते को बताता है। यहाँ पे मॉलिक्यूल के रिश्ते की बात की जा रही है, जैसे मान लीजिए ए एक मॉलिक्यूल है, दूसरा मॉलिक्यूल बी है, तो ये ए मॉलिक्यूल बी मॉलिक्यूल का आइसोमर बोला जाएगा जब उनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा लेकिन उनका केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट होगा। एग्जाम्पल के तौर पे हम दो मॉलिक्यूल की चर्चा करेंगे, एक तो अल्कोहल होगा, दूसरा ईथर। देखिए हमने अल्कोहल क्या ले रखा है यहाँ पर, C H three, C H two, C H two O H ले रखा है, और दूसरा जो हमने ईथर लिया है वो है C H three, C H two, oxygen, इसके बाद फिर से सी एच थ्री। तो इन दोनों मॉलिक्यूल्स के मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम है, कितना है, C three H eight O है। इन दोनों मॉलिक्यूल में तीन कार्बन है और आठ हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन है, लेकिन इस पहले मॉलिक्यूल और इस दूसरे मॉलिक्यूल के जो बॉइलिंग पॉइंट होंगे वो अलग-अलग होंगे। बॉइलिंग पॉइंट है क्या, फिजिकल प्रॉपर्टीज है, इस वजह से इनके फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग होंगे, हम ऐसा बोल सकते हैं। अब दूसरी बात समझो, अल्कोहल और ईथर ये दोनों अलग-अलग फंक्शनल ग्रुप हैं। अगर ये अलग-अलग फंक्शनल ग्रुप हैं तो इनके फंक्शन करने का तरीका अलग होगा, इनके रिएक्शन करने का तरीका अलग होगा, इसका मतलब उसके केमिकल प्रॉपर्टीज भी अलग अलग होंगे। अब अगर मैं आपसे पूछूं इस पहले मॉलिक्यूल और इस दूसरे मॉलिक्यूल के बीच में क्या रिलेशन होगा, तो आप इसका जवाब देंगे कि आइसोमर होंगे ये। अगर कुछ लोगों को आइसोमर समझ में नहीं आया होगा तो अब जरूर समझ में आ जाएगा, क्योंकि ऐसे एग्जाम्पल जो मैं आगे लेने वाला हूं उससे खोपड़ी आपकी जल्दी खुलती है। यहाँ पर आशिक का नाम है राज और उसकी मासूका का नाम है सिमरन। राज जो है सिमरन से कहता है कि हम दो जिस्म हैं लेकिन हम एक जान हैं। तो सिमरन कहती है कि ये तो फिल्मी डायलॉग्स हैं, इसी की तरह हमारे लिए कुछ नया बोलो। तब राज कहता है डियर वी आर आइसोमर्स। अब ये चीज़ सिमरन को पल्ले नहीं पड़ रही है कि आखिरकार दो जिस्म एक जान और आइसोमर जैसे शब्द एक दूसरे के बराबर कैसे हो गए। तो चलिए अब ये देखते हैं कि आखिरकार राज के कहने का मतलब क्या था सिमरन के लिए। देखो, दो जिस्म का मतलब हम दो डिफरेंट करेक्टर रखने वाले दो अलग एंटिटीज़ हैं, लेकिन हमारी जान एक है, मतलब हमारे मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम हैं। इस वजह से हमारे बीच का जो रिलेशन है वो क्या होगा, आइसोमर का रिलेशन होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ऐसे ही इजहार मोहब्बत पे अभी फिदा होने का वक्त नहीं है, आगे बढ़ते हैं क्योंकि आपका भी बोर्ड आ रखा है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि सर isomerism का आपने मतलब ही नहीं बताया। अरे भाई, आइसोमर को बनाने की जो फिनोमिना है उसी को isomerism बोलते हैं। अब हमें देखना है कि isomerism की क्लासिफिकेशंस कैसे किए जाएंगे। isomerism दो पार्ट में होता है, एक होता है स्ट्रक्चरल isomerism और दूसरा होता है स्टीरियो isomerism. स्ट्रक्चरल आइसोमर जो लोग शो करते हैं उसको स्ट्रक्चरल आइसोमर्स कहते हैं, और जो लोग स्टीरियो isomerism शो करते हैं उसको स्टीरियो आइसोमर्स कहते हैं। क्या हमें इनकी भारी डेफिनेशन याद करनी पड़ेगी? जवाब है नहीं। देखो कैसे समझते हैं इन चीज़ों को। यहाँ पर देखो आइसोमर के आगे क्या लिखा है, स्ट्रक्चरल शब्द लिखा है, इसका मतलब यहाँ पर स्ट्रक्चर की बात की जा रही है। ध्यान रखना एक चीज़ का कि आइसोमर के आगे जो चीज़ लिखी होगी वो दो अलग अलग एंटिटीज़ की अलग अलग होंगी। कहने का मतलब ये है कि अगर दो मॉलिक्यूल के मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम हों लेकिन उनके स्ट्रक्चर अलग अलग हों तो उसको हम स्ट्रक्चरल आइसोमर्स बोलते हैं। अब बात करते हैं स्टीरियो आइसोमर्स की। यहाँ आइसोमर्स के आगे क्या लिखा है, स्टीरियो लिखा है। इसका मतलब दो मॉलिक्यूल की अगर स्टीरियो डिफरेंट है और उनके मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है तो उसको स्टीरियो आइसोमर्स बोलते हैं। अब मैं आपको स्टीरियो का मतलब समझाता हूँ। स्टीरियो का मतलब होता है कि arrangement in three D space. अगर दो मॉलिक्यूल मान लीजिए सी और डी हैं, इनके मॉलिक्यूलर फार्मूले अगर सेम हैं लेकिन सी और डी मॉलिक्यूल के अंदर जो एटम्स हैं उनके थ्री डी स्पेस में जो अरेंजमेंट है वो अलग अलग है, तो उन दोनों मॉलिक्यूल सी और डी को बोला जाएगा कि वो एक दूसरे के साथ स्टीरियो आइसोमर के रिलेशन में हैं। ये arrangement in three D space अगर आपको समझ में नहीं आया, आगे चल के मैं बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा। फिलहाल इन चीजों को सुनते जाना है, अपने आप ये चीजें आपको याद हो जाएंगी। एक बार दोबारा लौटते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमर की तरफ। मान लो दो मॉलिक्यूल हैं ए और बी, अगर उनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम हैं लेकिन उनके स्ट्रक्चर अलग अलग हैं तो ये ए और बी एक दूसरे के साथ स्ट्रक्चरल आइसोमर के रिलेशन में होंगे।
तो चलिए पहले बात कर लेते हैं स्ट्रक्चरल isomerism की। स्ट्रक्चरल isomerism के यहाँ पे पांच पार्ट आपको देखने को मिलेंगे, जहां पर मॉलिक्यूल्स के स्ट्रक्चर अलग-अलग होंगे लेकिन उनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम होंगे। इन पांचों पार्ट के नाम पढ़ के देखते हैं। पहला है चेन isomerism, दूसरा है पोजीशन isomerism, तीसरा है फंक्शनल isomerism, चौथा है मेटामेरिज्म और पांचवा है टॉटोमेरिज्म। टॉटोमेरिज्म में हमें केवल कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म ही पढ़ना है। तो इस तरीके से पांच पार्ट हमें याद रखना है स्ट्रक्चरल isomerism के अंदर, जिसमें से पहला होगा चेन isomerism, दूसरा पोजीशन isomerism, तीसरा फंक्शनल isomerism, चौथा मेटामेरिज्म और पांचवा होगा कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म। अब हम चर्चा करेंगे चेन isomerism की। चेन isomerism को समझने के लिए हमें चेन आइसोमर्स को समझना है। तो चेन आइसोमर्स में देखो भैया, आइसोमर के आगे क्या लिखा है? चेन लिखा है। इसका मतलब वहां पर चेन क्या होने वाला है? डिफरेंट होने वाला है। मैंने बोला था ऊपर कि आइसोमर के आगे जो कुछ भी लिखा होता है वो डिफरेंट होता है, लेकिन उनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम हैं। इस वजह से हम ये बोलेंगे कि चेन आइसोमर वो होंगे जिनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले तो सेम होंगे, लेकिन उन मॉलिक्यूल्स के अंदर जो है डिफरेंट चेन होंगी, जैसे उनके डिफरेंट मेन चेन होंगे या डिफरेंट साइड चेन्स होंगी। जो भी मैंने बोला उसको मैं एग्जांपल से समझाता हूं। चलिए मॉलिक्यूलर फार्मूला ले लेते हैं C five H twelve. C five H twelve को लिखने का क्या तरीका बन सकता है? पांच कार्बन की एक सीधी चेन बनाई जा सकती है। दूसरा स्ट्रक्चर बनाने जाएं तो वहां पे चार कार्बन की एक सीधी चेन ले लेते हैं, उनमें से एक कार्बन पर एक सी एच थ्री ला करके लगा देते हैं। तो यहां पर इस पहले स्ट्रक्चर का भी मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है? सी फाइव एच ट्वेल्व, और दूसरे वाले का भी क्या है? सी फाइव एच ट्वेल्व है। लेकिन पहले वाले स्ट्रक्चर में number of carbon in main chain कितना है? फाइव है। भाई यहाँ पे पांच कार्बन सीधा सीधा, तो उसकी काउंटिंग देख लो क्या हो जाएगा, वन टू थ्री फोर फाइव। लेकिन इस सेकंड स्ट्रक्चर में अगर हम काउंटिंग करें तो यहाँ से करेंगे वन टू थ्री फोर, तो हमें यहाँ पर मेन चेन में कितने कार्बन मिलेंगे? चार कार्बन मिलेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, स्ट्रक्चर वन और स्ट्रक्चर टू एक दूसरे के चेन आइसोमर बोले जाएंगे, क्योंकि इनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले तो सेम है लेकिन number of carbon in main chain क्या आ रहे हैं? डिफरेंट आ रहे हैं। इसी को मैंने ऊपर बोला था कि ऐसे आइसोमर जिनके अंदर डिफरेंट चेन्स होंगी उन्हीं को हम चेन आइसोमर बोलते हैं। सी फाइव एच ट्वेल्व से एक दूसरा स्ट्रक्चर भी बनाया जा सकता है। यहाँ पर अब की बार हम तीन कार्बन की एक चेन ले लेते हैं और इस बीच वाले कार्बन पर हम दो सी एच थ्री लगा लेते हैं। तो ये जो स्ट्रक्चर बना है उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला सी फाइव एच ट्वेल्व ही होगा, लेकिन इनमें number of carbon in main chain क्या आएगा? थ्री आएगा। कैसे आएगा देख लीजिए, वन टू थ्री, ये हमारा मेन चेन होगा और उस मेन चेन में कितने कार्बन प्रेजेंट हैं? तीन कार्बन प्रेजेंट हैं। तो अगर हम इस तीसरे स्ट्रक्चर को पहले स्ट्रक्चर से रिलेट करें तो हम क्या बोलेंगे कि पहला स्ट्रक्चर और तीसरा स्ट्रक्चर एक दूसरे का चेन आइसोमर है, क्योंकि दोनों में number of carbon in main chain अलग अलग है। यही चीज मैं सेकंड स्ट्रक्चर और थर्ड स्ट्रक्चर के लिए भी बोल सकता हूं कि भैया देखो थर्ड वाला जो है वो सेकंड वाले के साथ चेन आइसोमर के रिलेशन में है। I hope आपको चेन isomerism समझ में आ गया होगा, आपको यहाँ पे डेफिनेशन रटने की जरूरत नहीं पड़ी होगी।
नेक्स्ट हमारा पोजीशन isomerism, और पोजीशन isomerism को समझने के लिए हमें पोजीशन आइसोमर्स समझने हैं। यहाँ पर देखो आइसोमर के आगे क्या लिखा है, पोजीशन लिखा है, तो डेफिनेशन क्लियर होने वाली है कि आइसोमर का मतलब क्या हो गया, सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला, और यहाँ पर पोजीशन जो है आइसोमर के आगे लिखा था, इस वजह से हम ये बोलेंगे कि यहाँ पर डिफरेंट पोजीशंस होने वाली हैं। अब किसके डिफरेंट पोजीशन की बात की जा रही है, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड के पोजीशन की बात की जाएगी, यहाँ पर सब्स्टिट्यूएंट के पोजीशन की बात की जाएगी, फंक्शनल ग्रुप के पोजीशन की बात की जाएगी। अब कुल मिलाकर अगर बोला जाए तो ये कह सकते हैं कि किसी भी दो मॉलिक्यूल के अंदर जहां पर मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है लेकिन double bond, triple bond, substituent या फंक्शनल ग्रुप के पोजीशंस अलग-अलग हैं तो उनको हम पोजीशन आइसोमर्स बोलेंगे। यहाँ पर हम दो मॉलिक्यूल की चर्चा करेंगे जिसमें चार कार्बन की एक चेन दी गई है, उसमें किनारे की तरफ यहाँ पे डबल बॉन्ड लगाया गया है और दूसरे वाले स्ट्रक्चर में यहाँ पर बीच में एक डबल बॉन्ड लगाया गया है। इन दोनों स्ट्रक्चर्स का जो मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा वो क्या होगा, सी फोर एच एट होगा। इसका मतलब ये दोनों क्या है, आइसोमर्स। अब हमें पता करना है ये कौन से आइसोमर होंगे, तो देखो भैया हमें करना पड़ेगा यहाँ पे काउंटिंग। इस पहले वाले स्ट्रक्चर में करोगे तो यहाँ पे लिखोगे वन और दूसरे वाले में यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री और यहाँ पर फोर। इस वाले स्ट्रक्चर में कार्बन नंबर वन पे हमें डबल बॉन्ड मिल रहा है, लेकिन अगर हम इस वाले स्ट्रक्चर में आए और काउंटिंग करें तो यहाँ मिलेगा वन टू थ्री फोर, तो कार्बन नंबर टू पर हमें यहाँ पर डबल बॉन्ड मिल रहा है। इसका मतलब position of double bond different है, वो नंबर अलग है जिस पर वो डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। इस वजह से ये कहा जाएगा कि ये दोनों एक दूसरे के पोजीशन आइसोमर्स हैं क्योंकि यहाँ पर डबल बॉन्ड की पोजीशन डिफरेंट आ रही है। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर भी मैं चार कार्बन की एक चेन ले रहा हूँ और मैं ब्रोमीन को ला करके इस कार्बन पे अगर जोड़ दूं तो ये हमारा एक मॉलिक्यूल बनेगा। दूसरे वाले में हम अगर ब्रोमीन यहाँ पर ला करके जोड़ दें तो हमारा ये दूसरा मॉलिक्यूल बनेगा। चलिए फर्स्ट स्ट्रक्चर में हम काउंटिंग करके देखते हैं। तो देखो यहाँ पे वन लिखेंगे, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर। यहाँ पे टू नंबर के कार्बन पे क्या प्रेजेंट है, ब्रोमीन प्रेजेंट है। लेकिन यहाँ पे काउंटिंग करो, यहाँ पे वन लिखोगे, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, तो वन पे हमें क्या मिलेगा, ब्रोमीन मिलेगा। मतलब पोजीशन ऑफ ब्रोमीन डिफरेंट है, यहाँ पर टू है और यहाँ पर वन है। और इन दोनों के मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम है, क्या है, C four H nine B R है। तो हम कहेंगे इन दोनों मॉलिक्यूल के अंदर पोजीशन ऑफ ब्रोमीन अलग-अलग है और उनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम है, इस वजह से ये दोनों एक दूसरे के पोजीशन आइसोमर बोले जाएंगे। अब हमारी अगली चर्चा फंक्शनल isomerism पर है। फंक्शनल isomerism में हमें समझना कि फंक्शनल आइसोमर्स क्या होते हैं। आइसोमर्स के आगे क्या लिखा है, फंक्शनल लिखा है। इसका मतलब डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप रखने वाला और सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला रखने वाला जो मॉलिक्यूल होगा वो जो है फंक्शनल आइसोमर के रिलेशन में होगा। कहने का मतलब हुआ कि molecules having same molecular formula but different functional groups are known as functional isomers. Example के तौर पे हम वही पहले जो हमने डिस्कस किया अल्कोहल और ईथर वो ले लेते हैं। यहाँ पर तीन कार्बन की एक चेन है, उसमें हमें यहाँ पे OH दिख रहा है और यहाँ पर दो कार्बन की चेन रखने के बाद हमने ऑक्सीजन लगाया, इसके बाद एक सी एच थ्री लगा दिया। तो इन दोनों के जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूले आएंगे वो सी थ्री एच O होंगे, लेकिन इन दोनों में फंक्शनल ग्रुप्स अलग अलग हैं, एक में अल्कोहल है दूसरे में ईथर है। तो हम यहाँ पर कहेंगे कि इनके फंक्शनल ग्रुप अलग अलग हैं लेकिन इनके मॉलिक्यूलर फार्मूले सेम हैं, इस वजह से ये दोनों एक दूसरे के फंक्शनल आइसोमर्स बोले जाएंगे। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं जो कि है C S three C O C S three, ये क्या है, कीटोन है। अगला एग्जांपल ले लेते हैं एक एल्डिहाइड, जहां पर लिखा है C H three C H two C double bond O H. इन दोनों को देखिए मॉलिक्यूलर फार्मूले सेम आएंगे, क्या आएगा, C three H six O आएगा, लेकिन एक में कीटोन का ग्रुप है और दूसरे में एल्डिहाइड ग्रुप है। इसका मतलब दोनों के फंक्शनल ग्रुप अलग अलग हैं लेकिन उनके मॉलिक्यूलर फार्मूले सेम हैं, इस वजह से ये दोनों एक दूसरे के फंक्शनल आइसोमर्स बोले जाएंगे। नेक्स्ट isomerism का नाम आता है मेटामेरिज्म, और मेटामेरिज्म शो करने वाले आइसोमर्स को मेटामर्स बोलते हैं। अब मेटामर्स को देख करके आप कैसे पहचानेंगे, उसके लिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि वहां पर डिफरेंट एल्काइल ग्रुप्स होंगे और सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा और सेम फंक्शनल ग्रुप होगा। क्या बोल रहा हूं मैं कि वहां पर सेम फंक्शनल ग्रुप होगा, सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा, लेकिन डिफरेंट एल्काइल ग्रुप्स होंगे उस फंक्शनल ग्रुप के लेफ्ट एंड राइट साइड में। एग्जाम्पल बहुत ही आसान है, ईथर ले लो। जैसे मान लीजिए एक ऑक्सीजन है, उसके इस तरफ हमने दो कार्बन लगा दिया और इस साइड हमने दो कार्बन लगा दिया। इस ईथर का अगर हमें मेटामर बनाना है तो हम क्या करेंगे, एक तरफ आप तीन कार्बन लगा दें और दूसरी तरफ एक कार्बन लगा दें, तो इस तरीके से इन दोनों का मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम आ जाएगा। लेकिन देखो इस ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में इस साइड दो कार्बन है, लेकिन इस साइड कितने कार्बन है, तीन कार्बन है। इस साइड देखो दो कार्बन और इस साइड कितने कार्बन है, एक कार्बन है। इसका मतलब हम कहेंगे कि इस ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में लेफ्ट और राइट साइड में जो एल्काइल ग्रुप्स थे वो अलग-अलग हैं, इस वजह से ये दोनों एक दूसरे के मेटामर्स हैं। अगला एग्जांपल हमारा ईस्टर है। ईस्टर ग्रुप क्या होता है, C double bond O O और इसके बाद इधर आर लिखा रहता है, इधर आर डैश लिखा रहता है। अगर मान लीजिए ऑक्सीजन के साइड में हमने एक सी एस थ्री लगा दिया, मतलब एक कार्बन लगाया, और इस सी ओ के बगल में हमने दो कार्बन लगा दिया। अगर इस मॉलिक्यूल का हमें मेटामर बनाना है तो हमें मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम रखना पड़ेगा, और मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम रखते वक्त हम क्या करें, यहाँ का एक कार्बन उठा करके इस साइड लगा दें। अगर हमने एक कार्बन इधर बढ़ा दिया तो ऑक्सीजन के इस किनारे हमें दो कार्बन मिल जाएंगे, लेकिन इस वाले किनारे से एक कार्बन घट जाएगा। तो यहाँ पर सी ओ के जस्ट बगल में सिर्फ एक कार्बन है और यहाँ पर देखो दो कार्बन है, इस ऑक्सीजन के बगल में देखो यहाँ पर एक कार्बन है और यहाँ पर दो कार्बन है। तो हम बोलेंगे कि सीओ ग्रुप के रिस्पेक्ट में हमें यहाँ पर डिफरेंट एल्काइल ग्रुप्स मिल रहे हैं दोनों मॉलिक्यूल के बीच में, इस वजह से ये मेटामर्स होंगे। मेरी समझ से आसान लगा होगा। यहाँ पर बस आप एक चीज याद रखेंगे कि डिफरेंट एल्काइल ग्रुप्स होगा तभी जो है मेटामर्स क्रिएट होंगे। अगला आता है टॉटोमेरिज्म। टॉटोमेरिज्म को दिखाने वाले जो लोग हैं उनको हम टॉटोमर्स कहते हैं। मतलब यहाँ पे आइसोमर को क्या बोला जाता है, टॉटोमर्स बोला जाता है। ये थोड़ा स्पेशल टाइप का isomerism है, यहाँ पे थोड़ा और ज़्यादा समझदारी रखनी पड़ेगी, सावधानी रखनी पड़ेगी समझने के लिए।
यहाँ पर आपको टोटोमर्स बनाते वक्त या आइसोमर्स बनाते वक्त सावधानी ये रखनी होती है कि आपको यहाँ पर position of hydrogen and position of double bond को चेंज करना पड़ता है, बदलना पड़ता है। दोबारा याद कराता हूं क्या बोल रहा हूं मैं, टोटोमेरिज्म करते वक्त या टोटोमर्स बनाते वक्त पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन और पोजीशन ऑफ डबल बॉन्ड को हमें चेंज करना पड़ता है। हमारे कोर्स में सिर्फ कीटो इनॉल टोटोमेरिज्म है, तो चलिए भैया पहले हम कीटो का मतलब समझाते हैं। यहाँ पर कीटो शब्द जो है कीटोन या एल्डिहाइड के रिस्पेक्ट में बोला जाता है। कीटो का मतलब सी डबल बॉन्ड ओ कहीं प्रेजेंट है तो वो कीटो ग्रुप बोला जाएगा। तो देखो हमने एक मॉलिक्यूल ले रखा है C S three C O C S three, यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ दिख रहा है, इस वजह से हम इसको बोलते हैं ये कीटो ग्रुप है। अब इस सी ओ ग्रुप के बगल में जो आपको कार्बन दिख रहा है, इस कार्बन पे हमें यहाँ पे देखो तीन हाइड्रोजन दिख रहे हैं, ठीक है। अगर इन तीन हाइड्रोजन में से एक हाइड्रोजन उठा करके इस ऑक्सीजन पर लगा दिया जाए और इस कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में जो पाई बॉन्ड है उसको उठा करके इस कार्बन और कार्बन के बीच में रख दिया जाए तो हमें ये वाला स्ट्रक्चर मिलता है। मैंने क्या बोला अभी कि ये वाला हाइड्रोजन आपको कहाँ रखना है, ऑक्सीजन से जोड़ देना है, और ये वाला पाई बॉन्ड जो कि पहले कहाँ था, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में था, इसको उठा के आप कार्बन और कार्बन के बीच में अगर रख दिया जाए तो हमें क्या मिल जाएगा, ये वाला स्ट्रक्चर मिल जाएगा। इस स्ट्रक्चर को थोड़ा ध्यान से देखिए, यहां पर क्या दिख रहा है, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, मतलब क्या है, ये एल्कीन है और इस एल्कीन पर हमें OH ग्रुप दिख रहा है और OH को हम क्या बोलते हैं, एल्कोहल बोलते हैं। एल्कीन और एल्कोहल का मिला हुआ एक स्वरूप यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। एल्कीन के लिए हम ईन लिखते हैं और एल्कोहल के लिए हम ऑल लिखते हैं, तो दोनों को मिला करके यहाँ पर इसको इनॉल बोलते हैं। तो जो ये आपको ये स्ट्रक्चर मिल रहा था, इस स्ट्रक्चर को क्या बोला जाएगा, इनॉल बोला जाएगा। तो पहले वो क्या था, कीटो ग्रुप था, लेकिन बाद में क्या बन गया, इनॉल बन गया। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर कीटो से इनॉल या इनॉल से कीटो मिलता है, इस वजह से हम यहाँ पर कीटो इनॉल टोटोमेरिज्म बोलते हैं। यहाँ पर आप ये लाइन याद रखना कि ये जो कीटो फॉर्म है वो इनॉल में कन्वर्ट हो जाता है और जो हमारा इनॉल है वो कीटो में कन्वर्ट होता रहता है। इस वजह से इन दोनों टोटोमर्स के बीच में ये रिवर्सिबल वाला साइन लगाते हैं। अब हम लौटते हैं isomerism के सेकंड पार्ट पर, जो कि है स्टीरियो isomerism. स्टीरियो isomerism का मतलब जिसका स्टीरियो डिफरेंट हो, और स्टीरियो का मतलब मैंने बताया था कि arrangement of atoms in a molecule in a three D space. तो चलिए पहले हम स्टीरियो आइसोमर का मतलब समझते हैं। Isomers having different arrangement of atoms in three D space known as stereo isomer. अगर आप कुछ पॉइंट नहीं पकड़ पा रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है, तो वो आगे चल के क्लियर हो जाएगा, बस आप सुनते चलें। स्टीरियो आइसोमर को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, पहला होगा ज्योमेट्रिकल आइसोमर और दूसरा होगा ऑप्टिकल आइसोमर। ऑप्टिकल isomerism को मैं नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊंगा, लेकिन ज्योमेट्रिकल isomerism को हम अभी पढ़ने वाले हैं इसी वीडियो में। तो चलिए बात करते हैं ज्योमेट्रिकल आइसोमर की। ज्योमेट्रिकल आइसोमर में देखो, आइसोमर के आगे क्या लिखा है, ज्योमेट्रिकल लिखा है। इसका मतलब जिसकी ज्योमेट्री डिफरेंट हो लेकिन मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो, उसको हम ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स बोलेंगे।
ज्योमेट्रिकल isomerism को हम सिस ट्रांस isomerism भी बोलते हैं। तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स को हम क्या बोलेंगे? सिस ट्रांस आइसोमर बोलेंगे। तो चलिए मैं आपको सिखाता हूं कि ये सिस ट्रांस आइसोमर क्या होता है और यहां पर ये डिफरेंट ज्योमेट्री की क्या कहानी है। यहाँ पर ये वाला मॉलिक्यूल देखिए, इस मॉलिक्यूल में इस कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के जो ये लाइन जा रही है, इस लाइन के एक साइड में दोनों आर ग्रुप दिख रहे हैं और इस साइड में आपको दोनों हाइड्रोजन दिख रहे हैं। ध्यान रखना, यहाँ पे कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि दो सेम ग्रुप अगर इस लाइन के एक साइड में होंगे तो वो एक आइसोमर जनरेट करेंगे, और अगर हम आर ग्रुप को यहाँ से हटा करके यहाँ लगा दें तो ये एक दूसरा आइसोमर तैयार हो जाएगा। इस आइसोमर में देखिए, इस कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन से जो ये लाइन पास हो रही है, इस लाइन के ऊपर की तरफ देखो यहाँ पर आर है तो नीचे की तरफ दूसरा वाला आर है। यहाँ पर ये वाला आर इस वाले आर के अपोजिट साइड में है, ये वाला एच इस वाले एच के अपोजिट साइड में है, इस वजह से ये दूसरा आइसोमर होगा। लेकिन इस वाले में देखिए दोनों आर जो है इस लाइन के एक ही साइड में है। अब यहां पे मैं बोलूंगा कि इस वाले मॉलिक्यूल की जो ज्योमेट्री है वो अलग है इस वाले मॉलिक्यूल से। ज्योमेट्री का सेंस आपको अब समझ में आ रहा होगा कि अगर दोनों आर ग्रुप एक दूसरे के करीब हैं तो ये दूसरी ज्योमेट्री क्रिएट कर रहा है। मान लो इसके बीच की डिस्टेंस एल वन है, लेकिन इन दोनों आर के बीच की डिस्टेंस एल टू है, तो निश्चित रूप से एल वन और एल टू क्या होंगे, बराबर नहीं होंगे, होंगे भी नहीं, क्योंकि देखो ये दोनों करीब में आएंगे लेकिन ये दोनों एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, तो हमें यहाँ पे L two is greater than L one मिल रहा होगा। इन दोनों मॉलिक्यूल के मॉलिक्यूलर फॉर्मूले तो सेम है, लेकिन जो अरेंजमेंट है आर ग्रुप के रखने का वो डिफरेंट है। इस वजह से इन दोनों को बोला जाएगा कि ये डिफरेंट ज्योमेट्री में है। तो इस तरीके से ये दोनों एक दूसरे के ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स बोले जाएंगे। अब सिस ट्रांस का मतलब समझते हैं। सिस का मतलब होता है same side with respect to double bond. यहां पर इस डबल बॉन्ड के रिस्पेक्ट में दोनों हाइड्रोजन सेम साइड में है और दोनों आर ग्रुप इस साइड में है, इस वजह से इसको हम सिस फॉर्म बोलते हैं। और ट्रांस का मतलब होता है अपोजिट साइड। अपोजिट साइड किसके, with respect to double bond. तो देखो इस डबल बॉन्ड के रिस्पेक्ट में आर ऊपर है, यहां पर ये नीचे की साइड दिख रहा है, इस वजह से हम कहेंगे कि ये वाला जो होगा वो ट्रांस फॉर्म होगा। I hope आपको इतनी चीजें समझ में आई होंगी। अब चलिए कुछ एग्जांपल करके देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक मॉलिक्यूल दिया गया है जहां पर कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है। यहाँ पर कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन के एक साइड में हमने क्या किया हुआ, सी एच थ्री लगा रखा है। इसका मतलब ये कौन सा फॉर्म हो जाएगा, सिस फॉर्म हो जाएगा। दूसरे वाले मॉलिक्यूल को देखते हैं। इस वाले में देखो क्या लिखा है, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन के एक साइड हमें हाइड्रोजन दिख रहा है, इस साइड हमें यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हमें पी एच मतलब बेंजीन दिख रहा है, यहाँ पर पी एच मतलब फेनाइल मतलब बेंजीन दिख रहा है। तो देखो दोनों बेंजीन क्या है, एक दूसरे से ट्रांस साइड में, अपोजिट साइड में है। दोनों हाइड्रोजन क्या है, ट्रांस साइड में है, अपोजिट साइड में है। इस वजह से इसको हम क्या बोलेंगे, ट्रांसफॉर्म बोलेंगे।
isomerism में हमने जितना अभी तक सीखा है उसको मिलाकर और मोनोक्लोरिनेशन के कॉन्सेप्ट को मिलाकर हम एक क्वेश्चन करने वाले हैं जिससे आपकी खोपड़ी खुलने वाली है। ये एक माइंड ओपनिंग क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है। क्वेश्चन में लिखा गया है कि a hydrocarbon C five H twelve gives only one monochlorination product, identify the hydrocarbon. तो क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। बोला जा रहा है कि हमारे पास एक हाइड्रोकार्बन है सी फाइव एच ट्वेल्व, जिसका अगर क्लोरिनेशन करवाया जाए तो हमें वहां पर सिर्फ एक मोनोक्लोरो प्रोडक्ट मिलता है। तो उस हाइड्रोकार्बन का स्ट्रक्चर बनाइए जिससे सिर्फ एक मोनोक्लोरो प्रोडक्ट आएगा। इसको करने के लिए हमें सी फाइव एच ट्वेल्व के आइसोमर्स बनाने पड़ेंगे। उन आइसोमर्स में से फिर हमें उसका क्लोरिनेशन कराना पड़ेगा और ये पता करना पड़ेगा कि कहाँ पर कितने प्रोडक्ट मिलते हैं। अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि सी फाइव एच ट्वेल्व के तीन आइसोमर्स हमें मिलते हैं। पहले आइसोमर में पांच कार्बन एक सीधी चेन में कनेक्टेड होंगे, दूसरे आइसोमर में चार कार्बन एक सीधी चेन में कनेक्टेड होंगे और एक सी एच थ्री ग्रुप दूसरे नंबर के कार्बन पे लग रहा होगा। तीसरे नंबर के आइसोमर में तीन कार्बन एक चेन में होंगे और सेकंड नंबर के कार्बन पर दो सी एच थ्री ग्रुप लगा होगा। अब ये जो हमें आइसोमर मिले हैं, अगर इनका हम क्लोरिनेशन करवाएं तो हमें ये देखना है इसके कितने प्रोडक्ट मिलेंगे। देखो, अगर इसका आप क्लोरिनेशन करवाओगे तो हमें यहाँ पर तीन प्रोडक्ट मिलेगा। तीन प्रोडक्ट क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि यहाँ पर तीन डिफरेंट कार्बन हैं। आप सोचोगे सर यहाँ पे पांच कार्बन है, लेकिन भैया मैंने क्या बोला, तीन डिफरेंट कार्बन है। कैसे, वो देख लीजिए। देखो ये कार्बन और ये कार्बन सेम है, ये वाला कार्बन ये वाला कार्बन सेम है, इसका मतलब ये कार्बन ये कार्बन और ये कार्बन सिर्फ यही तीन ऐसे हैं जो एक दूसरे से डिफरेंट हैं। अगर यहाँ पर तीन कार्बन है तो उससे जुड़े हुए जो हाइड्रोजन होंगे वो भी क्या होंगे, डिफरेंट होंगे। अब अगर इन तीन डिफरेंट हाइड्रोजन को हटा करके उसकी जगह पर क्लोरीन लगा दिया जाए तो हमें यहाँ पर ये तीन प्रोडक्ट्स देखने को मिलेंगे। तो चलिए भैया एक बार यहाँ पे देखिए, ये जो ग्रीन कलर का हाइड्रोजन दिख रहा है, अगर हम इसको हटाएं और उसकी जगह पर क्लोरीन लगा दें तो हमें ये वाला एक प्रोडक्ट मिल जाएगा। अब इस ब्लैक वाले हाइड्रोजन को हटा करके उसकी जगह पर अगर हम एक क्लोरीन लगाएं तो एक हमें दूसरा प्रोडक्ट मिल जाएगा। और ये रेड वाला हाइड्रोजन अगर हटाएं और उसकी जगह पर क्लोरीन लगा दें तो हमें वहां पर एक तीसरा प्रोडक्ट मिल जाएगा। इसका मतलब अगर हमारा ये रिएक्टेंट है और उसकी reaction C L two H nu के साथ कराई गई तो हमें तीन प्रोडक्ट मिलेंगे। अब इस सेकंड आइसोमर का अगर C L two H nu के साथ रिएक्शन कराए तो हमें कितने प्रोडक्ट मिलेंगे भैया? हमें क्या देखना पड़ता है कि कितने डिफरेंट टाइप के हाइड्रोजन प्रेजेंट हैं। तो देखो ये कार्बन ये कार्बन सेम है, इसका मतलब इन पर प्रेजेंट जो हाइड्रोजन होंगे वो सेम होंगे, तो उनमें से हमने यहाँ पे एक हाइड्रोजन दिखा दिया है। नेक्स्ट ये कार्बन और ये कार्बन अलग है, ये वाला कार्बन भी डिफरेंट है और ये कार्बन भी डिफरेंट है, तो इसका मतलब हमारे पास यहाँ पे चार डिफरेंट कार्बन होंगे और इन चार डिफरेंट कार्बन से जुड़े हुए चार टाइप के हाइड्रोजन होंगे। अगर इस ग्रीन वाले हाइड्रोजन को हटा करके हम उस जगह पे एक क्लोरीन लगा दें इस ब्लैक वाले हाइड्रोजन को हटा करके उसकी जगह पर क्लोरीन लगा दें तो ये प्रोडक्ट मिल जाएगा, और अगर इसको हटा करके हम एक क्लोरीन लगाएं तो हमें एक तीसरा प्रोडक्ट ये मिल जाएगा। चौथे प्रोडक्ट के लिए अगर हम इसका हाइड्रोजन हटा करके उसकी जगह पर एक क्लोरीन लगा दें तो हमें यहाँ पर ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर चार प्रोडक्ट मिलेंगे, जिसमें से एक पहला ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है और चौथा ये होगा। अगर हम थर्ड आइसोमर का सी एल टू एच के साथ रिएक्शन कराएं तो हमें यहाँ पर सिर्फ एक टाइप का प्रोडक्ट मिलेगा, सिर्फ यही एक प्रोडक्ट मिलेगा, क्योंकि इस कार्बन से कनेक्टेड जो ये चार कार्बन हैं ये सारे कार्बन क्या हैं, सिमिलर हैं, सेम हैं। इस वजह से इन पर जुड़े हुए जो सी एच थ्री होंगे उनके भी सारे हाइड्रोजन सेम होंगे। तो सारे सेम हाइड्रोजन में से कोई सा भी एक हाइड्रोजन हटाइए, वहाँ पर आप एक क्लोरीन लगा दीजिए तो यही हमें प्रोडक्ट मिलेगा। यहाँ पे पूछा भी वही जा रहा था, ऐसा कौन सा आइसोमर है जिससे हमें सिर्फ एक प्रोडक्ट मिलेगा, तो आपका आंसर होना चाहिए ये हमारा वो वाला हाइड्रोकार्बन होगा जिससे हमें सिर्फ एक प्रोडक्ट मिल रहा होगा। अभी जो हमने ये तीन प्रोडक्ट देखे थे, अगर आपसे पूछा जाए कि इन तीनों प्रोडक्ट में आपस में क्या रिलेशन है तो आप क्या जवाब देंगे, चलिए वो देख लेते हैं। आपसे क्वेश्चन किया जा रहा है कि आपको relation between first and second बताना है, तो पहले और दूसरे के बीच में क्या रिलेशन है। देखो आप फर्स्ट वाले को देखते हैं, इस फर्स्ट वाले में पहले कार्बन से क्लोरीन जुड़ा तो यहाँ पे कार्बन नंबर वन आएगा, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, यहाँ पे फाइव। आप बोलोगे कि कार्बन नंबर वन पर यहाँ पे क्लोरीन लगा हुआ है, लेकिन इस वाले में कार्बन नंबर टू पर क्लोरीन लगा है, इस वजह से पहला और दूसरा एक दूसरे के पोजीशन आइसोमर्स होंगे, क्योंकि हमारा जो सब्स्टिट्यूएंट क्लोरीन है वो डिफरेंट पोजीशंस पर लगे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थर्ड और सेकंड के बीच में क्या रिलेशन है। थर्ड में देखो किस नंबर के कार्बन पे क्लोरीन लगा है, अगर आप काउंटिंग यहाँ से करते हैं तो ये वन, ये टू, ये थ्री हो जाएगा। तो थ्री नंबर के कार्बन पे, यहाँ पे हमने क्या देखा था टू नंबर के कार्बन पे, इसका मतलब ये भी दोनों आपस में पोजीशन आइसोमर्स होंगे, क्योंकि क्लोरीन की पोजीशन यहाँ पर डिफरेंट आ रही है। और वही रिलेशन फर्स्ट और थर्ड के बीच में भी आएगा, जो कि हमारा अगला क्वेश्चन है। तो आप बोलोगे कि ये दोनों भी आपस में पोजीशन आइसोमर्स होंगे। अगला क्वेश्चन है कि how many products are obtained on monochlorination of propane and comment on the relation between products. Propane कैसे लिखा जाएगा, C H three, C H two, C H three लिखा जाएगा। तो देखो भैया यहाँ पर है तीन कार्बन, इन तीन कार्बन में से ये वाला कार्बन और ये वाला कार्बन तो आइडेंटिकल है, और जो ये बीच वाला कार्बन है ये डिफरेंट है। मतलब हमारे पास दो टाइप के यहाँ पर कार्बन है, मान लीजिए एक टाइप ये है और एक टाइप ये है। तो अगर हमारे पास दो टाइप के कार्बन तो हमारे पास दो टाइप के हाइड्रोजन होंगे, और जितने डिफरेंट टाइप के हाइड्रोजन होते हैं उतने ही डिफरेंट हमें प्रोडक्ट्स देखने को मिलते हैं। अगर हम यहाँ के हाइड्रोजन को हटा करके उस जगह पे क्लोरीन लगा दें तो हमें ये वाला प्रोडक्ट मिलेगा, और अगर इस वाले कार्बन का ये वाला हाइड्रोजन हटा दें और उसकी जगह पे क्लोरीन लगा दें तो हमें ये वाला प्रोडक्ट देखने को मिलता है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पता चल गया कि प्रोपेन के अगर रिएक्शन करवाएंगे तो हमें ये दो डिफरेंट स्ट्रक्चरल आइसोमर्स मिल रहे होंगे। हम इनको स्ट्रक्चरल आइसोमर्स क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इनके स्ट्रक्चर अलग-अलग हैं। अगर और ज़्यादा स्पेसिफिक हों तो स्ट्रक्चरल isomerism में ये पोजीशन आइसोमर्स होंगे, क्योंकि यहाँ पे देखो कार्बन नंबर वन लिखा जाएगा, यहाँ पे टू और यहाँ पे थ्री। तो इस तरीके से ये क्लोरीन जो है कार्बन नंबर वन पर जुड़ा था, लेकिन इस प्रोडक्ट में जो हमारा ये वाला क्लोरीन है वो कार्बन नंबर टू पर जुड़ा हुआ है। इसका मतलब हमें यहाँ पर दो position isomers as a product मिल रहे होंगे। यहाँ पर हमने isomerism के इलेवेंथ वाले पोर्शन को खत्म कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, वहां पे हम ट्वेल्थ वाले पोर्शन को डिस्कस कर रहे होंगे। यहाँ पे हम अपना लेक्चर खत्म करते हैं, मिलते हैं हम आपको अगली वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए।